आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और आज का हमारा खास वीडियो अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हम प्रश्नों की चर्चा करेंगे। इस वीडियो में हम कुल 25 प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं। आप ये देख सकते हैं, इसमें 25 प्रश्न हैं जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। प्रश्न नंबर एक है, स्वामी दयानंद सरस्वती के सुप्रसिद्ध ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश का प्रकाशन कहाँ हुआ? तो इसका सही उत्तर है उदयपुर। प्रश्न नंबर दो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज एवं जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को किसने पराजित किया था? तो ये आउवा के ठाकुर थे कुशाल सिंह चांपावत। इन्होंने जो अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया था। इनके मध्य में दो युद्ध हुए थे, एक चेलावास का युद्ध हुआ था और एक बिठोड़ा का युद्ध हुआ था। प्रश्न नंबर तीन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का शासक कौन था? तो ये भगवंत सिंह थे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर के शासक। चौथा प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विप्लव विद्रोह के समय कोटा राज्य का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? तो मेजर बर्टन थे कोटा के पॉलिटिकल एजेंट, जिनकी जो सिर काट कर पूरे कोटा शहर में जो घुमाया गया था क्रांतिकारियों के द्वारा। और यहाँ पर जो क्रांति की शुरुआत की थी, विद्रोह की शुरुआत की थी, वो दो प्रमुख व्यक्ति थे, एक तो था, थे जयदयाल और दूसरे थे मेहराब खान। पांचवा प्रश्न है, नसीराबाद छावनी को लूटने वाला राजपूत सरदार कौन था? तो नसीराबाद छावनी को लूटने वाले थे डूंगर सिंह। छठा प्रश्न है, AGG Lord George Patrick Lawrence की सेना को आउवा के निकट 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को क्रांतिकारियों ने किस स्थान पर परास्त किया था? तो ये थोड़ी देर हमने पहले ऊपर चर्चा की थी, चेलावास के युद्ध में आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह चांपावत ने इनकी सेना को चेलावास के युद्ध में जो पराजित किया था। सातवां प्रश्न है, राजस्थान के किस कस्बे में छावनी बोर्ड है? इसका सही उत्तर है नसीराबाद। आठवां प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के प्रमुख केंद्र कौन से थे? तो एक तो था कोटा और दूसरा था आउवा पाली में। प्रश्न नंबर नौ है, अठारह सौ सत्तावन इस क्रांति में कोटा विद्रोह का नेता कौन था? तो ये प्रश्न पूछा गया है, कोटा विद्रोह के नेता कौन थे?
तो सही उत्तर इसका मेहराब खान, इनके साथ में इनके एक सहयोगी थे जयदयाल। प्रश्न नंबर दस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय अवा के ठाकुर कुशाल सिंह चांपावत को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ पर शरण दी थी? तो कोठारिया के जो तत्कालीन सामंत थे रावत जोध सिंह, इन्होंने जो अवा के ठाकुर कुशाल सिंह चांपावत को अपने यहाँ पे मेवाड़ में यानी कि कोठारिया में जो शरण दी थी। अगला प्रश्न है, सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह के समय राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियाँ थी? तो छः सैनिक छावनियाँ थी। एक नसीराबाद में थी, दूसरी ब्यावर में थी, तीसरी देवली में थी, चौथी खेरवाड़ा में थी और पांचवी एरिनपुरा थी और छठी छावनी थी नीमच में, जो कि वर्तमान में राजस्थान में नहीं है, वर्तमान में मध्य प्रदेश में आती है। नेक्स्ट है अवा का विद्रोही ठाकुर कौन था? तो ये काफ़ी प्रसिद्ध ठाकुर है अवा के, कुशाल सिंह चांपावत। दोस्तों ये प्रश्न बार बार प्रतियोगी परीक्षा में पूछे गए हैं। आप राजस्थान की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इसकी पीडीएफ हमारे Telegram channel Shri Ram classes YouTube के नाम से चैनल है, वहाँ से इसकी पीडीएफ प्राप्त कर लें। तो तेरहवां प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में विद्रोह सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो इसका सही उत्तर है नसीराबाद में हुआ था, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद में। प्रश्न नंबर चौदह है, बिथोड़ा नामक स्थान किससे संबंधित है? तो बिथोड़ा नामक स्थान अभी थोड़ी देर पहले हमने चर्चा की थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो ठाकुर थे कुशाल सिंह चंपावत, इन्होंने जोधपुर राज्य की सेना को पराजित किया था इस स्थान पे। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अवा के किस पॉलिटिकल एजेंट की हत्या की गई? तो मैक मोसन। प्रश्न नंबर सोलह है, राजस्थान की कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के महान प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व करने वाले कौन थे? तो सही उत्तर इसका लाला जयदयाल और मेहराब खान। नेक्स्ट है, डूंगजी जवाहर जी का संबंध किस जिले से? तो ये पाटोदा सीकर के रहने वाले थे। सही उत्तर इसका सीकर। अठारहवां प्रश्न है, किस सैनिक छावनी दस्तों ने इक्कीस अगस्त अठारह सौ सत्तावन को चलो दिल्ली मारो फिरंगी नारे के साथ बगावत की थी? जिसका सही उत्तर है एरिनपुरा।
एरिनपुरा के जो सैनिक थे इन्होंने ये नारा दिया था कि चलो दिल्ली मारो फिरंगी। अगला प्रश्न है, नेक्स्ट है, नीमच छावनी के विद्रोह सैनिक दिल्ली जाते समय किस छावनी में पहुँचे? तो ये देवली में पहुँचे थे। देवली वर्तमान में टोंक में आती है। और नीमच छावनी में तीन जून अठारह सत्तावन को सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था और दिल्ली की ओर कूच कर दिया था। दिल्ली जाते समय सिपाहियों ने देवली छावनी को लूटा और कोटा व टोंक होते हुए सैनिक दिल्ली पहुँचे थे। प्रश्न नंबर बीस है, राजस्थान के राजाओं में वह कौन सा शासक था जो अपनी सेना के साथ अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में सहायता हेतु राज्य से बाहर गया था? दोस्तों, ये राजस्थान के एक ऐसे शासक थे जो अंग्रेजों की सहायता के लिए अपनी सेना लेकर राजस्थान से बाहर गए थे। तो इसका सही उत्तर है बीकानेर के शासक थे उस समय सरदार सिंह। इन्होंने जो अपनी सेना लेकर है जो अठारह सौ सत्तावन के संग्राम की सहायता हेतु अंग्रेजों का साथ देने के लिए वो राज्य से बाहर सेना लेकर पहुँचे। राजस्थान के द्वितीय भामाशाह जिन्होंने रानी लक्ष्मीबाई को धन देकर मदद की थी, उनका क्या नाम था? तो राजस्थान के द्वितीय भामाशाह अमरचंद बाठिया को कहा जाता है, या इनको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के भामाशाह भी कहा जाता है। देश के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन के समय अमरचंद बाठिया पहले व्यक्ति थे जिनको अंग्रेजों ने फांसी पर लटकाया था। राजस्थान के निवासी अमरचंद बाठिया ग्वालियर में अपना व्यापार चलाते थे और उन्होंने अपनी पूरी संपत्ति लक्ष्मीबाई के सेनापति तात्या टोपे को देने का प्रस्ताव रखा, जो उनकी मृत्यु का कारण बना। अगला है बाईसवां प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रति मेवाड़ के महाराणा की क्या नीति थी? ये प्रश्न आरपीएससी लेखाकार परीक्षा 2015 में पूछा था। तो मेवाड़ के महाराणा की अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रति जो नीति थी वो थी अंग्रेजों का सहयोग, और उस समय मेवाड़ के महाराणा थे स्वरूप सिंह। प्रश्न नंबर तेईस, तेईसवां प्रश्न है, ब्रिटिश राज में राजपूताना के प्रथम residence agent to governor general कौन थे? तो डेविड डॉक्टरलोनी वो जो प्रथम रेजिडेंट थे। प्रश्न नंबर चौबीस, राजपूताना एजेंसी राजस्थान में ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य का राजनीतिक कार्यालय था, इसका मुख्यालय कहाँ पर था? ऑप्शन है जयपुर, माउंट आबू, उदयपुर, भरतपुर। तो इसका सही उत्तर है माउंट आबू। लास्ट क्वेश्चन है, राजपुताना के उन दो प्रमुख सामंतों के नाम बताइए जिन्होंने अठारह सत्तावन के विद्रोह में भाग लिया था। तो जो ऑप्शन थे उनके अनुसार इसका सही उत्तर है बिशन सिंह और शिवबान सिंह। और एक और प्रश्न है इसमें, पच्चीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा स्थान राजस्थान में अठारह सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो ऑप्शन इसमें जयपुर, अजमेर, औवा, नीमच। तो ये जयपुर इसमें केंद्र नहीं था, बाकी जो सारे इसमें केंद्र थे। तो धन्यवाद दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और आपसे ये प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान का एजीजी कौन था, ज़रूर इसका उत्तर कमेंट करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और इस प्रश्न का उत्तर कमेंट करें और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Shri Ram classes YouTube के नाम से है, आप ज्वाइन करें और वहाँ से इसकी पीडीएफ प्राप्त करें। ये दोस्तों 25 ऐसे प्रश्न थे जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं, आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।